हेलो एवरीवान, साश्टिकाल सार्यानू, थोड़ बहुत बहुत स्वागत है जिदी क्लास्ट, आपा कारे हैं फोर्थ क्लास दी बुक, वेलकम लाइफ, ते शुरू करें जारे हैं उदा थर्ड लेसन, जीदा ना है गया है वैल्यूस, वैल्यूस अ मतलब हुंदा है मुल, वाट इस फैमिली, परिवार की हुंदा है, शुरू कर देयां ए पार्ट तो, लेट्स लर्न अबाउट फैमिली, आओ परिवार बारे सिखिए, अ फैमिली is two or more people who are connected by love or kinship, एक परिवार दो या दो तो वद लोकां दा हुंदा है, जो प्यार या फिर kinship दा मतलब रिष् परिवार इक समाज दा बहुत महतव पूर्ण हिस्सा हुंदा है, इज अलसो कॉल टबर ते फैमिली नू, पंजाब बीच टबर भी कहा जान दा है, अ फैमिली कैन बी स्मॉल और बिग, नूकलियर और जोइंट, परिवार छोटा भी हो सकता है, वड़ा भी हो सकता है, नू रेंदेने या चाचा चाची रेंदेने वड़ा परिवार, उन्हें अथे तस्वीरा रही समझाया गया है, फादर, मदर, सिस्टर, ब्रदर, ए हैगे ने अथे, पिता जी, माता जी, पैंटे परा, ए हो गई एक नूकलियर फैमिली जिनू आपा कहन दे है, छोटा परिवा अगे अथे बनाए हो इने फादर, मदर, सिस्टर, ब्रदर, ग्रैंड फादर, ते ग्रैंड मदर, यानि की दादा दादी भी नाल हैगे ने, एनू आपा कह सकने एक वड़ा परिवार, ते अथे जो तस्वीर दखाई गई है, उदे विच कौन-कौन हैगे ने फादर, मद सिस्टर, ब्रदर, पिता जी, माता जी पैंड परा, ग्रैंड फादर, ग्रैंड मदर, दादा जी, दादी जी, अंकल, चाचे या ताए, आंट्स ते थोड़े काजन्स यानि की पैंड परा, ए हो गई साधी एक जोइन्ट फामिली, उना अपां अग्गे वाद्यां होर समझते हैं, एथिक एक्टिविटी दित्ती हुईया, दे टीचर विल आस्ट दे स्टूडेंट्स अबाउट देर फैमिली मेंबर, यानि की अध्यापक जड़े हैगे ने, विद्यार्थियां नू, उना दे परिवार दे जड़े मेंब हैगे ने, उना बारे पुच्छन गे, तुसी जरूर दसे हो, कॉमेंट सेक्षन दे विच की थोड़े परिवार विच कौन-कौन है गया, जोइंट फैमिली है गिया की नूक्लियर फैमिली है गिया, B part, how can we become obedient, असी आज्याकारी किवें बंढ सकते हैं, obedient ता मतलब जो बच respecting our parents and complimenting what they say, again, दा मतलब ए भी असी जे अपने माता पिता दा आदर कर देया, ते उना दिया गल्ला, ते त्या नाल सुन दे भी है गया, ते त्या आण भी दिन देया, ते फेर असी आज्याकारी बंढ सकते है, केडिया गल्ला ते आण विच रखनियाने, सब तो पहला, don't argue जे थोनु कुछ केहा जान दा है, ते उसते अगे बहस ना करो, focus on the task at hand, यानि की जो थोनु कम दिता गया है, उत्या आण नाल नबाओ, पूरा करो, apologize for your mistake, जे तुसी गल्ती कर देयो, ता उसले ही माफी भी मंगो, respecting elders, ते आण रखो की वड्या दा बजुरगां दा सतकार कि जाए, serving parents यानि की अपने माता पिता दी, सेवा करो, listen carefully, जे थोनु कोई गाल समझाई, जान दिया ते उननु बड़े त्यान नाल सुनू, एथे एक और activity जित्ती गईया, teacher will ask the students to complete the following column, अधे आपक विद्यार्थिया नु हेथां दिते, कॉलम नु पूरा करन ले कैंड गे, हुन एथे की की, पुछे एथे पुछे, obedient to the teacher, तुसी अधे आपक दे आज्याकारी किवे बंड सक देओ, एथे तुसी कुछ तरीके दसने ने, obedient to the law, यानि की कानून दे आज्याकारी किवे बंड सक देओ, तुसी एथे दसने, एथे एस हिससे विच लिखे है, मैं teacher दे कि किवे आज्या कर सक देया, teacher देले आपक कह सक देया, listening carefully ते आणनाल सुनना दे आपक नू, completing the homework कर जाके अपना काम पूरा करना, reading in the classroom, classroom विच ते आणनाल पढ़ाई करना, respect the teacher, दे आपक दा सतकार करना, not to indulge in arguments, यानि की बहस विच ना उलजना, हुन काल करनेया, वी law दी किवे आपका आज्या कर सक देया, कानून किवे मन सक देया, follow the laws, कानून नू मनना, following traffic rules, traffic दे नियमा दा पालन करना, performing fundamental duties, साड़ी जड़ी duties, कानून विच लिखिया गई है, constitution से विदान विच लिखिया गई है, उननू पूरा करना, जिवे कि ये ह मॉन्यूमेंट से जान देया, उथे खुरच के आ जान देया, कोई पिलरते, दवारते, या उथे गंद सिट्टे आन देया, अपनी जड़ी थावा है गिया, देश दी, उननू साफ सुत्रा रखना, पाई चारा वदा आना, इस सारी साठी डूटियां है गिया ने, अगे ह जाके वोट पाना है बहुत जुरूरी है गया, रिस्पेक्टिंग दा कॉंस्टिउशन अपना सविदा अंजड़ा है गया, वोदा आधर करना, वोदा ही इज्जत करना, अगे चाल देया, एथे लिख्या है, ओबीडियेंट टू पैरेंट्स, यानि माप्या दी, कि मैं ग पैरेंट्स यानि पैरेंट्स दी सेवा करना, लिस्निंग केर्फुली ओना दी गल्तिया आना हुसुदना, फिलिंग सॉरी फोर दे तुसी गल्ति करते हो, ओदे लही माफी मंगना, नॉट टू इंडल्ज इन आर्गुमेंट्स बहस विच नहीं उलजना चाहिदा, सुसाइटी दे विच अपा की कीतिया अन रख सकनेया, तू फॉलो दे रूल्स एंड नॉर्म्स अप सुसाइटी, सुसाइटी दे समाज से जड़े नियम हैगे उना दा पालन करना, तू फॉलो ब्रदर हुद, यानि की पाई चारे दा पालन करना, रिस्पेक्ट ओल्ड र बेल्वे स्टेशन हो थे गांद ना, सिटना ते उनू खराब ना करना, जे तूसी बस विच जा रहे हो था सीता ना खराब करो, कीप अवे फ्रॉम फाइट्स एंड क्वरल्स, चगडे ते लडाई तो दूर रहना, अगे चाल दे याँँ सी पाठ है गया, लेट्स अंडर स्टोरी, हुन कोई गाल समझान धी कोशिश किती जारी है, एक कहानी राही, चलो पाठने या, a boy named Gopal lived in a village, एक पिंड विच, एक Gopal नाम दा मुंदा रेंदा सी, he was an obedient child of his parents, ते ओ अपने मापयां दा एक आज्याकारी बच्चा सी, whatever they said, Gopal used to do everything happily, उस्दे parents, उस्दे माप पे जो भी उसनों केंदे सी, Gopal सब कुछ खुशी-खुशी कारदा सी, other parents in the village also used to give examples of Gopal to their children, ते ए देखके पिंड दे होड जडे मापे सी, ओ भी अपने बच्चयानू Gopal दा उदारन दे के काम करवान दे सी, अपने बच्चयान तो, time passed on, समा बीत दा गया, Gopal had now grown up, Gopal हुन वड्डा हो गया सी, being their only son, Gopal's parents didn't let anything fall short of his needs, क्यूंकी Gopal उना दा इकलौता पुत्तर सी, इस कार के Gopal दे माता पिता ने, ओनू चेडी जरूरत दी चीजा सी, ओदी कदे भी काट नी होन दिती, There was always good food to eat, sweets, nuts, fruits, expensive clothes to wear, and all kinds of toys to play with. Time turned the wheel, समेदा चकर, चल्दा रहा, time लंग दा गया, Gopal fell into bad company, Gopal बुरी संगत विच पै गया, He, along with his parents, indulged in spending his parents' hard-earned money on drugs, ओ अपने दोस्ता नाल मिलके अपने पिता जी दी मेनती जडी कमाई सी, ओ नश्या विच खर्च करन लग पया, When parents came to know all about this, they got worried, ते जडोस्ते माप्या नू इस बारे पता लग गया, ओ चिन्तित होगे, ओ बहुत tension विच आ गये, Leaving behind all the worries of saving money, they started thinking about saving their son's life, ते उना ने पैसे दी परवा ना करके ए जुरूरी समझया विए अपने पुत्त दी जिंदिगी की में बचाई जाए, And how to bring him back on the right track, ते उसनू सही रस्ते दे किवे ले आया जाए वापस इस बारे ओ सोचल लग पे, गोपाल लवड आपल्स, गोपाल नू से बाउट पसान सी, His father came up with a plan, ते उसने पिता जी इक योजना बनान लग पे, He brought a basket of apples and kept them in गोपाल's cupboard, ते उना ने की किता एक टोकरी सेबा दी ले आके, गोपाल दी जडी अलमीरा सी, ओ दी जडी अलमारी सी, उदे विच राख दिती, He also put a rotten apple among other apples, ते जडी सेब दी टोकरी सी, जी दे विच ठीक सेब पे सी, ओदे विच उना ने खराब सड़या होया सेब भी राख दिता, Several days later, गोपाल noticed the stench of apple cider in cupboard, ते कई दिना बाद गोपाल ने apple cider जडी बदबू हुन दी है, ओदी सुगंध जडी सी ओ आंदी हुई उने, सुंगी अपनी अलमीरा तो अपनी अलमारी तो, On opening the cupboard, he found that all the apples were spoiled, ते जड उसने अपनी अलमारी खोली ते उसने देखिया भी, सारे जे सारे से खराब हो चुके सान, Meanwhile, his parents also came there, ते इस दुरान उसने माता पिता भी उत्थे आगे, His father told that instead of eating apples, he didn't even give a glimpse to basket of apples kept in cupboard, ते उस दे पिता जी ने दस्या कि उसने सेब खाण दी बजाए, असल दे विच एक नजर भी नी पाई सी उस टोकरी ते, ते जड ये विच सेब पाई सी ओदी अलमारी विच, If Gopal had seen and eaten the apples in time, not all the apples would have been spoiled, ते जे समा रेंदे गुपाल ने सेब खोल के अपनी अलमारी खा ले हुंदे, ता सारे दे सारे सेब खराब होने ही नी सी, The rotten apples could have been taken out, समे रेंदे जडे खराब सेब सी, ओ बार सिट देने सी गुपाल ने, There were tears in the eyes of parents, ते उस दे जडे मापे सी उना निया अक्खा विच हंजू आगे, They told him that they do not want to lose him, as he, Gopal, being their only son, is their only hope in old age, ते माप्याने दस्या अक्खा विच हंजू लेके, की ओहो अपने पुत, जिदा ना सी गुपाल उसनू गुवाना नहीं चान्दे, क्यूंकि ओ गुपाल ओना दा इकलोता पुत्तर होंड कारके, बुडा पे विच ओना दा इकको इक उमीद सी, He will become their support, ते ओहुई ही ओना दा साहारा बनना सी, Money stands nowhere as compared to him, ते ओना लई अपने पुत्त दे मुकाबले पैसा कि ते भी नी खड़दा, Bad company not only could have led to his death, it could have also led to the loss of their hard-earned money, ते जड़ी माडी संगत सी, उसने ना सिरफ ओदर लेख जा के गोपाल दी मौत वालनू ओदा सिर काठना सी सगो, ओना दी जड़ी कमाई है गिये मेनत दी, ओदा भी नुकसान होना सी, On hearing this, गोपाल repented and promised that from now onwards, he would not even think about keeping bad company, ते ए सब कुछ सुन के गोपाल नू पच्चतावा होया, रिपेंटे दा मतलब पच्चतावा होया, ते उसने वादा किता की ओहो हुन माडी संगत विच नहीं रहेगा, and would again become the obedient son of his parents, ते ओफिर तो अपने माता पिता दा जड़ा अग्या कारी पुत्तर सी ओबाण के दखावेगा, बहुत कुछ सिखन नू मिलया, activity दित्ती होया अगे, teachers will listen the story from the students and ask them to narrate it in their own words, keeping in mind the flow and rhythm of the story, अध्यापक एक कहाणी बच्च्चयां तो उना दी जुबानी सुननगे, एते आन रखदे होये वी ओजड़ी श्रब्द हैगे, ने ते जड़ा flow है गया story दा हो साही रहे, असल दे विच बच्चयां नू स्टोरी दा मतलब पता चाल जे, अगे एक होर activity दित्ती होई है, summary, repractice the evaluation, यानि कि दुबारा स्टोरी नू सुनके तुसी अपने शबना विच दसो, verbal explanation, यानि मूजबानी दसन, teacher will ask students to narrate any story, poem, और personal experience related to obedience, अध्यापक विद्यार्थियाँ नू आज्याकारी बणन दे नाल विलेटेड होना दे कोई स्टोरी होगी, काणी होगी, poem होगी या अपना अनुबफ शेयर करन ले कहनगे, he, she will take into account the views of students who are for and against being obedient, ते उस्तो बाद ओ ओना विद्यार्थियाँ दे, ते आन नाल विचारा नू सुननंगे, केडे एक बच्चे हैगेने, जो केंदेने भी सन्नू अग्याकारी रहना चाहिदा है, बढना चाहिदा है, ते केडे हैगेने, जिडे केंदेने भी कोई लोडनी अग्याकारी बढनन दी, एद्दा ही ठीक है गया, जिड्दा चाल रहे है, अपना अग्ये चालने है, ट्रू फॉल्स है यह गल्थ दसना है, आफ्टर बर्ट, फैमिली डज नॉट कॉंट्रिब्यूट तो एन इंडविज्वल, जनम तो बाद परिवार, एक इंसान दे, विकास दे वेच, खोई मदद नहीं करता, एक ही है गया, फॉल्स या गल्थ, पी पाट, इत इस आर द्यूटी तो सर्वार पैरेंट और फैमिली मेंबर्स, अपने माता पिता ते परिवार्दे मेंबरा दी सेवा करना साधा फर्ज है गया, ट्रू, सही है गया, एक परिवार जिस विच माता पिता पैंपरा दादा दादी चाचा ताए टे होर लोक रंदे ने मासी वगेरा या बुआ, उन्हों अपना छोटा परिवार कही दै गल्थ है गया, फॉल्स उन्हों अपना जोइंट फैमिली कही दै, स्मॉल नहीं, जोइंट. वी मस्ट कीप आर फैमिली वैल्यूस अलाइव, सानू अपने परिवार दे जड़ी कद्रा कीमता है गया है, या मुल है गये, उन्हानू जिउंदा रखना चाहिदा है, उन्हानू मनना चाहिदा है, वैल्यूस डोंट इंक्लूड बिंग अबीडियन्ट. जड़े मुल हैगे ने, कद्रा है गया, कीमता है गया, उदे विछ आग्याकारी रहना शामल नहीं है गया, एक ही है गया, फॉल्स. अब आग्ये चाल देया, एथे के है, फिल इन्द ब्लैंक्स, खाली था पढ़ने ने, वर्ड्स जित्ते होईने, रिस्पेक्ट यानि की सतकार करना, रैंक यानि की दर्जा, ग्रीन, हरा, अटेंशन, त्याहन देना, लेफ्ट, खबा, इम्पॉर्टेंस यानि की महत्र, सिलेक्ट एंड फिल इन्द वर्ड्स गीवन बिलो, उप्रोग जडे वर्ड्स जित्ते होईने, वो चूज करके अथे पारने ने, पहला है, ऑल्वेज वॉक ऑन दे लेफ्ट साइड अफ दे रोड, हमेशा सडक दे खब्बे पास से चलो, सेकेंड, ग्रीन लाइट इस एन इंडिकेशन तो गो, ग्रीन जद लाइट हो जानती है, यानि हरी राइट हो जानती है, इदा मतलब हुन दा है, भी सडक हुन तुसी क्रॉस कार सक दे हो, फ़र्ड, फैमिली हाज लॉट ओफ इंपोर्टेंस इन लाइफ, सड़े, जिंदगी विच परिवार्दी बहुत महत्तवता हुन दिया, फोर्थ, दे टीचर शुद बी लिसेंड केर्फुली, विद फुल केर्फुली नी, या था आएगा, तुसी लिख सकते हो, जे तुसी विद फुल लाणे हैं, तां तुसी लिख सकते हो, अटेंशन, अधरवाइस तुसी केर्फुली लिखोगे, अगे, वी शुद रिस्पेक्ट एवरिवान, साननु सब्दी, इज़त, सतकार करना चाहिदा है. Sixth, all the family members should get equal attention. परिवार्दे सारे जियानू बराबर attention मिलनी चाहिदी है, importance मिलनी चाहिदी है. ठीक है? ते एसी अज़दी class में उमीद कर दियां भी थौनू समझ आ गया होएगा. हुना आप अगली class दे विछ मिलांगे. तक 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 केर. बाग बाई. प्सक्तार।